पश्चिम बंगाल में आज यानी मंगलवार को तीसरे चरण के लिए मतदान हो रहा है। ऐसे में बंगाल में आज कुल 31 सीटों पर वोटिंग हो रही है। मतदान के शुरू होते ही BJP और तृणमूल कांग्रेस में आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी शुरू हो गया है। ऐसे में टीएमसी ने पोलिंग बूथ पर वोटरों को परेशान करने का आरोप लगाया, तो वहीं BJP नेताओं का आरोप है कि एक EVM TMC नेता के घर के बाहर मिला है, तो यहां TMC नेता का घर EVM मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। बता दें कि BJP उम्मीदवार चुरन बेरा ने ये कड़ा आरोप लगाया है कि मतदान से पहले की रात TMC नेता गौतम घोष के घर से EVM और वीवीपैट की मशीनें मिली हैं। तो यहां आपको बता दें कि BJP नेता ने टीएमसी पर चुनाव में गड़बड़ी का आरोप लगाया है। देर रात को ही यहां पर माहौल बिगड़ा, जिसके बाद सुरक्षा बलों को लाठीचार्ज करना पड़ा।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।